नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for civil services में। वीडियो को पूरा देखिए, कोई भी आपका feedback है, कोई सजेशन है, तुरंत वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइए। अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। study for civil services का कोई भी पेड ग्रुप अगर आपको ज्वाइन करना है तो सिर्फ eight five six four double eight zero five zero nine six nine six zero six zero eight nine seven five two three eight six four four five five यही नंबर है हमारे सिर्फ, जहां पे कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे हमारा पेज जरूर फॉलो कर लीजिएगा, study for civil dot services है। ट्विटर पे हमको जरूर फॉलो कर लीजिएगा, at the rate study for civil.
इस वीडियो में हम अपनी मेंस आंसर राइटिंग प्रैक्टिस की सीरीज़ को कंटिन्यू रखेंगे और एक नया मेंस के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट टॉपिक क्वेश्चन के फॉर्म में कवर करेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और एक नए टॉपिक को क्वेश्चन के फॉर्म में समझते हैं। हमारा क्वेश्चन कह रहा है, what challenges does the agriculture marketing system of India faces, suggest a step that can be taken by the government to tackle these challenges. भारत की कृषि विपणन प्रणाली के सामने किन चुनौतियों का सामना करना पड़ता है? इन चुनौतियों से निपटने के लिए सरकार द्वारा उठाए जा सकने वाले कदमों का सुझाव दें। आंसर की शुरुआत में हम बताएंगे कि कृषि विपणन प्रणाली एक ऐसी प्रणाली है जिसमें किसान अपनी अधिशेष उपज का उचित मूल्य पर निपटान करते हैं। Agriculture marketing is a system in which the farmers dispose their surplus produce at a fair and reasonable prices. कृषि विपणन शब्द इसमें कृषि उपज की खरीद, ग्रेडिंग, भंडारण, परिवहन, बिक्री से संबंधित सभी गतिविधियां शामिल होती हैं। यानी एग्रीकल्चर मार्केटिंग में कौन-कौन से स्टेप्स शामिल होते हैं? प्रोक्योरमेंट का होता है, ग्रेडिंग है, स्टोरिंग है, ट्रांसपोर्टेशन है, इसके साथ ही साथ सेलिंग है। फिर किसानों की आय काफ़ी हद तक उनकी उपज के विपणन चरण पर निर्भर करती है, यानी मार्केटिंग स्टेज जो होती है उस पर ही मैक्सिमम किसानों की आय डिपेंडेंट होती है। फिर भारत में चार तरीके की प्रणालियां यूज़ की जाती हैं एग्रीकल्चर मार्केटिंग की, जिसमें सबसे पहली होती है गांव में बिक्री। गांव में बिक्री में क्या होता है, बाजारों में, गांव के जो बाजार होते हैं उनमें पचास प्रतिशत से अधिक कृषि उपज गांव के साहूकार या व्यापारियों को बहुत कम कीमत पे बेच दी जाती है। तो जो विलेज में सेल होती है इसमें काफ़ी ज़्यादा नुकसान किसान को देखने को मिलता है। फिर बाज़ारों में बिक्री, जब अपने गांव से निकलकर किसान थोड़ा सा हाट की तरफ पहुंचते हैं, मतलब ये गांव में जहां वो रह रहे हैं वहीं वो बिक्री कर देते हैं साहूकारों को। लेकिन उसके अलावा फिर दूसरा स्टेज है जो दूसरी तरीके की प्रणाली है, उसमें बाज़ारों में बिक्री। तो ये बाज़ार कोई शहर के मार्केट नहीं होते हैं, गांव के हाट लगते हैं, ये वीकली हाट होते हैं और इनमें या फिर एनुअल फेयर होते हैं, वीकली हाट या एनुअल फेयर होते हैं, वार्षिक मेले होते हैं और इनमें फिर अपनी उपज को बेचते हैं। ये काफ़ी फेमस तरीका है एक। उसके अलावा फिर मंडियों में बिक्री होती है, इसमें ज़्यादातर बिक्री मंडियों में होती है और भारत में लगभग सत्रह सौ मंडियाँ हैं और मंडियाँ गांव से काफ़ी दूर स्थित होती हैं। तो किसान अपनी उपज मंडी तक ट्रांसपोर्टेशन के थ्रू लेकर के जाते हैं और फिर वहाँ पे दलाल होते हैं, दलालों की मदद से वो थोक विक्रेताओं को अपनी उपज बेच देते हैं। फिर ये जो थोक व्यापारी होते हैं ये मिलों और कारखानों को इनका जो प्रोडक्शन होता है किसानों का उसको बेचते हैं।
फिर एक सहकारी विपणन का भी तरीका होता है, यानी कोऑपरेटिव मार्केटिंग होती है, और इससे काफ़ी अच्छा मूल्य किसानों को मिल जाता है कोऑपरेटिव मार्केटिंग से। और बेहतर मूल्य प्राप्त करने के लिए सामूहिक सौदेबाजी किसान करते हैं और लाभ उठाने के लिए किसानों द्वारा सामूहिक रूप से उत्पाद बेचने के लिए विपणन समितियों का गठन किया जाता है, यानी मार्केटिंग सोसाइटीज़ किसान अपनी बनाते हैं और कलेक्टिव बार्गेनिंग के थ्रू अपना सामान बेचने की वो कोशिश करते हैं। तो इस सहकारी विपणन में किसानों को सबसे ज़्यादा फ़ायदा देखने को मिलता है और जो विलेज में ही किसान अपना प्रोडक्शन बेच देते हैं उसमें काफ़ी ज़्यादा नुकसान देखने को मिलता है। और इंडिया में सबसे ज़्यादा अगर मार्केटिंग सिस्टम यूज़ होता है वो है मंडी वाला। मंडी में सबसे ज़्यादा मार्केटिंग के लिए यूज़ किया जाता है। फिर भारत में कृषि विपणन प्रणाली के सामने काफ़ी सारी चुनौतियाँ आती हैं। कौन-कौन सी चुनौतियाँ हैं इन्हें हम देखेंगे। सबसे पहला, इंडिया में गोदामों की सुविधा का काफ़ी ज़्यादा अभाव है। इंडिया में वेयर हाउसेस की फैसिलिटी बहुत कम है। तो उचित भंडारण सुविधा के अभाव में हर साल 15 से 30 प्रतिशत की उपज क्षतिग्रस्त हो जाती है। अब किसान की जो उपज है वो खराब ना हो उसके लिए वो करता क्या है, उस नुकसान से बचने के लिए कि जो भी उसका सरप्लस होता है वो उसको औने पौने दाम पर फसल कटने के ठीक बाद बेच देता है, क्योंकि उसके पास उसे स्टोर करने की कोई जगह नहीं होती है। उसे पता होता है कि एट द एंड उसकी फसल खराब होकर उसे नुकसान होना है, तो वो उस नुकसान से बचने के लिए नुकसान में ही अपनी फसल अपना कम प्रॉफिट बना के या कभी-कभी जो भी उसकी लागत होती है बस उतना भर निकलवा करके वो अपनी फसल बेच देता है और इससे संकट ग्रस्त बिक्री की स्थिति उत्पन्न हो जाती है, यानी डिस्ट्रेस सेल की स्थिति उत्पन्न हो जाती है। फिर परिवहन सुविधाओं का अभाव है जिसकी वजह से किसान मंडी तक नहीं पहुंच पाते हैं। तो गाँव में भी अभी भी बहुत अच्छी रोड की ट्रांसपोर्टेशन की फैसिलिटी उपलब्ध नहीं है। तो ग्रामीण क्षेत्रों में सड़क परिवहन सुविधाओं का अभाव में भारतीय किसानों की नज़दीकी मंडियों तक पहुंच बाधित होती है और वे अपनी उपज की गांव के बाजारों में ही बेचना पसंद करते हैं। फिर प्रतिकूल मंडियां, यानी मंडियों की स्थिति भी किसानों के लिए अच्छी और अनुकूल नहीं है और जो बिचौलिए होते हैं और दलाल होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा लाभ का हिस्सा लेके चले जाते हैं और किसानों के हाथ में बहुत कम हिस्सा आता है। उसके बाद हर स्तर पर बिचौलिए उपलब्ध होते हैं, दलाल अच्छी मात्रा में मार्जिन का दावा करते हैं और किसानों को रिटर्न कम मिलता है। फिर अनियमित बाजार, यानी कि जो भी ये मार्केट्स हैं एग्रीकल्चर के, काफ़ी अनरेगुलेटेड हैं। अनियमित बाजार विभिन्न कदाचारों को जन्म देते हैं, यानी कि बहुत सारी माल प्रैक्टिसेस होती हैं। और क्या क्या यहाँ पे माल प्रैक्टिसेस होती हैं तो उसमें कम तौला जाता है, झूठा वजन तौला जाता है और माप की व्यापकता होती, ग्रेडिंग और मानकीकरण की कमी होती है और छोटे और गरीब किसानों के हित के ये पूरी तरीके से खिलाफ होता है, यानी किसानों के साथ बहुत ज़्यादा फ्रॉड होता है, हम एक तरीके से कह सकते हैं। फिर मार्केटिंग इंटेलिजेंस की भी काफ़ी कमी है, यानी कोई भी ऐसी सूचना प्रणाली नहीं है जिससे किसानों को ये पता चल सके कि बड़े बाज़ारों में क्या मूल्य है उनकी प्रोड्यूस का। साथ ही साथ वो व्यापारियों बिचौलियों द्वारा दी जाने वाली अपनी उपज के लिए सबसे कम कीमत उन्हें स्वीकार करनी पड़ जाती है, क्योंकि उन्हें आइडिया ही नहीं होता है कि क्या मूल्य चल रहा है, सरकार ने क्या एमएसपी डिसाइड करी है, कुछ भी उन्हें आइडिया नहीं होता है क्योंकि सूचना प्रणाली अच्छी नहीं है।
इसके अलावा किसानों के एक सामूहिक संगठन का अभाव है, यानी कलेक्टिव ऑर्गेनाइजेशन नहीं किसानों का। जैसे हमने देखा था कि कलेक्टिव जो किसान बार्गेनिंग करते हैं तो उन्हें काफ़ी प्रॉफिट देखने को मिल सकता है, लेकिन कलेक्टिव ऑर्गेनाइजेशन का काफ़ी ज़्यादा अभाव इंडिया में देखने को मिलता है। भारत में बड़ी संख्या में छोटे-छोटे किसानों द्वारा विपणन योग्य अधिशेष की एक बहुत छोटी मात्रा को बाजारों में लाया जाता है, यानी बहुत छोटे-छोटे किसान बहुत थोड़ा-थोड़ा अमाउंट मार्केट में लेकर के आते हैं और जो भी दलाल होते हैं उनसे बार्गेन करके काफ़ी प्रॉफिट ले लेते हैं। उसी के अगर दूसरी जगह अगर ढेर सारे किसान अपना थोड़ा-थोड़ा प्रोड्यूस लेके आए तो प्रोड्यूस ज़्यादा हो जाएगा और वो एक साथ मिलकर दलालों पर भारी भी पड़ जाएंगे, तो उन्हें अच्छा मुनाफा भी देखने को मिल सकता है। लेकिन इस प्रैक्टिस का काफ़ी अभाव देखने को इंडिया में मिलता है। उसके बाद हम देखेंगे कि ग्रेडिंग का भी अभाव है इंडिया में। ग्रेडिंग क्या होता है? ग्रेडिंग किसानों को उनके गुणवत्तापूर्ण उत्पाद के लिए अच्छी कीमत प्राप्त करने से रोकता है। ग्रेडिंग सिस्टम की कमी किसानों को उनके लिए गुणवत्ता युक्त जो भी उनका प्रोड्यूस है उसको प्राप्त करने से रोकती है। यानी किसान क्वांटिटी पर विश्वास करते हैं, क्वालिटी पर विश्वास नहीं करते हैं। इसे को ग्रेडिंग कहा जाता है, जो क्वालिटी पर फोकस करना। तो क्वालिटी पर फोकस ना करके किसान क्वांटिटी पर फोकस करते हैं, तो इसकी वजह से भी उन्हें नुकसान देखने को मिलता है। फिर संस्थागत वित्त की कमी, यानी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन किसानों को लोन नहीं प्रोवाइड कर पाते हैं, अच्छे फाइनेंस नहीं मिल पाते हैं, क्रेडिट फैसिलिटी किसानों के लिए अच्छी उपलब्ध नहीं है, और उसका एक ये दुष्प्रभाव देखने को मिलता है कि किसानों को जो लोकल उनके साहूकार हैं गांव के, उनसे पैसा लेना पड़ता है और जब वो उस लोन को नहीं चुका पाते हैं तो बदले में उन्हें अपनी पूरी फसल उनको दे देनी पड़ती है। तो पर्याप्त संस्थागत वित्त के अभाव में भारतीय किसानों को गांव के साहूकारों से ऋण लेना पड़ता है और उन ऋणों को भुगतान करने के लिए उन्हें अपनी उपज उन साहूकारों को प्रतिकूल शर्तों पर बेचनी पड़ जाती है। फिर हम आगे सजेस्ट करेंगे कि गवर्नमेंट क्या स्टेप्स ले सकती है इस चैलेंजेस से निपटने के लिए। तो सबसे पहला चैलेंज, सबसे पहला स्टेप गवर्नमेंट ले सकती है कि उपयुक्त कृषि मूल्य नीति तैयार की जाए, यानी एक सूटेबल एग्रीकल्चर प्राइस पॉलिसी लाई जाए। उसके अलावा किसानों को आसान ऋण सुविधाएं प्रदान की जाए, इजी क्रेडिट फैसिलिटीज़ हो। यूं तो सरकार बहुत सारे अपनी स्कीम्स चलाती है, लेकिन हर किसान तक स्कीम नहीं पहुंच पाती, तो उनके रीचेस बढ़ाई जाएं किसानों तक। उसके अलावा बाज़ारों को विनियमित किया जाए, रेगुलेट किया जाए मार्केट्स को। फिर सहकारी विपणन समितियों की स्थापना को प्रोत्साहित किया जाए, यानी कि कोऑपरेटिव मार्केटिंग सोसाइटीज़ को प्रमोट किया जाए, किसानों को समझाया जाए कि उनसे को फ़ायदा होगा कोऑपरेटिव मार्केटिंग से। नए और मौजूदा बाजारों के लिए गोदामों का निर्माण किया जाए, विस्तार और मार्केट यार्ड और अन्य संबंधित सुविधाओं का विस्तार किया जाए, बेसिकली स्टोरेज फैसिलिटीज प्रोवाइड की जाए। फिर किसानों को विपणन सूचना की समय पर आपूर्ति की प्रणाली विकसित की जाए, यानी कि मार्केटिंग इंफॉर्मेशन किसानों को टाइमली मिलती रहे। गांवों में मंडियों को जोड़ने के लिए परिवहन सुविधाओं में सुधार किया जाए ताकि किसान मंडी तक पहुंच के अच्छा मुनाफा कमा सकें। इसके अलावा उत्पादों के मानकीकरण और ग्रेडिंग के लिए प्रावधान लाए जाए, यानी स्टैंडर्डाइजेशन के लिए और स्टैंडर्डाइजेशन और ग्रेडिंग के लिए प्रोविजंस लाए जाएं।
फिर हम अपने आंसर को कंक्लूड करेंगे। हम बताएंगे कि जैसा भारत सरकार ने 2022 तक किसानों की आय को दोगुना करने का अपना लक्ष्य रखा है, किसी कृषि विपणन प्रणाली में सुधार लाने की सख्त आवश्यकता है, क्योंकि यह वह चरण है जो किसानों की वास्तविक आय तय करता है। और चूंकि किसान राज्य का विषय है, मॉडर्न कृषि उत्पाद और पशुधन विपणन संवर्धन और सुविधा अधिनियम 2017, इलेक्ट्रॉनिक्स राष्ट्रीय कृषि बाजार मॉडल अनुबंध खेती अधिनियम 2018 और मॉडल कृषि भूमि पट्टे अधिनियम जैसे केंद्रीय कानून बहुत प्रभावी अभी तक साबित नहीं हो पाए हैं। इसलिए इसे लाने के लिए कृषि विपणन क्षेत्र में सच्चे सुधार और सहकारी संघवाद की आवश्यकता है। तो इसी के साथ हमारा ये टॉपिक कंप्लीट होता है। आगे आने वाले वीडियो में हम एक नया इंपॉर्टेंट टॉपिक क्वेश्चन के फॉर्म में कवर करेंगे। बने रहिएगा चैनल के साथ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.